सरकार चालू इंफरस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट को बन कर रही थी जो सरकार लगातार ब्रख्टाचार के आरोपों से लिप्त थी जिस सरकार के दो मंत्री मनी लॉंडरिंग में जेल में गए दाउद के साथ रिष्टे इसका आरोप मंत्री पर लगा बावजूद उसके जेल में जाने के बार भी उनको मंत्री मंडल से हटाया नहीं गया तो एक प्रकार से पतभरष्ट ऐसी सरकार भारतिय जन्ता पार्टी ने जिसको लगातार विरोध किया ऐसी सरकार शिवसेना के माननिय उद्धो जी के नित्रुतु में कॉंग्रेस NCP की सरकार चली और इस सरकार के चलते शिवसेना के विदायकों में बड़ा रोश था उनको लगता था वापिस वोट मांगने जाना है और आज तक जो बाते कही उसके विरोध में काम हो रहा है जिनके खिलाफ जिन्दगी बर लड़े उनके साथ बैठे वोट कैसे मांगेंगे साथ ही में उनकी कॉंस्टिटुएंसी में उनके खिलाफ जो हारा उसको पैसा मिलता था फंड्स मिलते थे और यह सारी चीजों से बड़ा अंद्रेस था और उसके चलते श्री एकनाथ शिंदे जी के नित्रुत में शिवसेना के विधायकों ने एक ही मांग की कि कॉंग्रे के साथ हम नहीं रह सकते हैं और यह गडबंदन तोड़ा जा कि किन्तु उनकी मांग मंजूर नहीं हुई माननिय उद्धो जी ने कि हिंदूत्व छोड़ दिया कि विचारों को छोड़ दिया और अपने विधायकों से जाना कि कॉंग्रेस और एंसीपी की बात दिल को लगा कर रखी और उन्हें ही महत्व दिया इसके चलते इन विधायकों ने अपनी आवाज बुलन की मैं इसको बगावत नहीं कहूंगा यह आवाज बुलन की और आवाज बुलन करके इन विधायकों ने यह कहा कि आप बहार निकलिए ने तो हम इनके साथ नहीं रहेंगे और ऐसे समय जब सरकार के पास बहुमत नहीं रहा और मुख्यमंत्री जी ने इस्तिफा दिया तो हम यह लगातार पिछले डाई साल में कहते थे कि अंतर भिरोत से भरी हुई सरकार है ऐसी सरकारे चलती नहीं है और यह सरकार जब गिरेगी तो एक अल्टर नेट गवर्मेंट हम देगे हम महाराश पर चुनाव नहीं लादेंगे इसलिए एकनात शिंदे जी के साथ सिवसेना जो है शिवसेना के नेता के रूप में आज उन्हों ने मुख्यमंत्री पद के लिए अपना क्लेम मानने राज्यपाल जी को दिया भारतिय जनता पार्टी के हमारे घुट ने उनको पूरा समर्थन दिया हमारे 106 और उसके साथ साथ उनके साथ और हमारे साथ जो इंडिपेंडेंट्स और छोटी पार्टिया है इन सभी के समर्थन का पत्र आज हमने सौपा है और गवर्नर साहब ने श्री एकनात शिंदे जी को सारे साथ बजे शपत के लिए न्योता दिया है अज के